कांग्रेस में बड़ा फेरबदल, गुलाम नबी आजाद सहित पाँच महासचिव हटाए गए, राहुल के करीबियों को मिली संगठन में जगह। कांग्रेस में चिट्ठी विवाद के बाद हुए पहले बड़े फेरबदल में कांग्रेस अध्यक्ष sonia gandhi ने पत्र लिखने वाले पार्टी नेताओं पर सख्ती का डंडा नहीं चलाया है। इसके उलट उन्होंने Rahul gandhi के समर्थकों को पार्टी में जगह दी है और कांग्रेस के नए अध्यक्ष का चुनाव कराने के लिए पार्टी की पाँच सदस्यीय केंद्रीय चुनाव समिति का भी गठन कर दिया गया है। jee mains 2020 का result हुआ जारी। jee mains 2020 का result जारी कर दिया गया है। इनमें 24 छात्रों को 100% नंबर हासिल हुए हैं, जिनमें से सबसे ज़्यादा छात्र आठ छात्र तेलंगाना के हैं। इस साल छः लाख पैंतीस हज़ार छात्रों ने जेईई मेंस की परीक्षा दी थी, जिनमें से दो लाख पैंतालीस हज़ार छात्र जेईई एडवांस की परीक्षा के लिए सिलेक्ट किए जाएंगे। आपको बता दें कि जेईई एडवांस की परीक्षा 27 सितंबर को होगी। जेईई मेंस का result देखने के लिए आप इस वेबसाइट पर जा सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश से लापता हुए पांच युवकों को आज भारत को सौंपेगा चीन। अरुणाचल प्रदेश से लापता हुए पांच युवकों को आज भारत को चीन सौंप देगा। दरअसल जब ये युवक लापता हुए थे तब भारतीय सेना ने चीनी सेना को हॉटलाइन पर संदेश भेजा था, जिसके बाद चीनी सेना ने इसकी पुष्टि की थी कि अरुणाचल प्रदेश से पांच युवक जो लापता हुए हैं वह उनके क्षेत्र में आ गए हैं, जिसके बाद आज साढ़े नौ बजे चीन इन पांच युवकों को भारत को सौंप देगा। चुनाव आयोग ने नॉमिनेशन के लिए राजनीतिक पार्टियों को जारी की गाइडलाइंस। चुनाव आयोग ने नॉमिनेशन के लिए राजनीतिक दलों और प्रत्याशियों को नई गाइडलाइन जारी की है, जिसके तहत राजनीतिक दलों और प्रत्याशियों को अपने आपराधिक बैकग्राउंड की जानकारी तीन बार न्यूज़पेपर और टीवी में देनी पड़ेगी। चुनाव आयोग का कहना है कि इससे चुनाव लड़ने वालों और वोट देने वालों में जागरूकता आएगी।